Hello guys, welcome back to Apna College. और आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे यार एक बहुत ही एक्साइटिंग न्यूज़ के बारे में। तो GSoC 2022 यार अनाउंस हो चुका है और इस वीडियो के अंदर मैं मेजर अपडेट्स जो आए हैं उनके बारे में बताने वाला हूं आपको। और यहाँ पर यार स्टाइपेंड और जो हमारी डेट्स है वो अभी तक अनाउंस नहीं हुई है, तो उसके लिए यार चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। जब भी ऐसा कोई अपडेट आएगा मैं डेडिकेटेड वीडियो उसके ऊपर बना दूंगा और आपको पता लग जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं हम GSoC की। तो यार अगर आपको GSoC के बारे में बिल्कुल नहीं पता तो पहले जाके हमारे वो वीडियोज़ देखिए जिसके अंदर हमने सारी चीज़ें बता रखी है कि ऑर्गेनाइजेशन कैसे सेलेक्ट कर सकते हो आप, प्रपोजल कैसे लिख सकते हो, तो सारी चीज़ें आप उन वीडियोज़ में जाके चेक कर सकते हो। और फिर हम बात करते हैं GSoC की। तो यहाँ पर यार ये जो प्रोग्राम है वो सत्रह सालों से चलता आ रहा है और इसमें कुछ अट्ठारह हज़ार से भी ज़्यादा यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स सेलेक्ट हो चुके हैं। और यहाँ पर अगर हम बात करें ओपन सोर्स ऑर्गेनाइजेशंस की तो कुछ 746 से भी ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशंस जो है उनमें कंट्रीब्यूशन हो चुके हैं, ठीक है। तो अब बात करते हैं न्यूज़ की। तो यहाँ पर यार आप देख सकते हो मैंने GSoC का वो ब्लॉग खोल रखा है जहाँ पे हमारी ये न्यूज़ आई है। तो इसके अंदर यार सबसे पहला पॉइंट है हमारा एक्सपांडिंग एलिजिबिलिटी। अब इसका क्या मतलब है? तो बेसिकली यार अब तक यार GSoC के अंदर सिर्फ 18 प्लस यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स ही एनरोल कर पाते थे, लेकिन इस साल यार इन्होंने ऐसा चेंज किया है कि कोई भी अगर 18 प्लस है और वो ओपन सोर्स में कंट्रीब्यूशन करना चाहता है और इस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करना चाहता है तो वो कर सकता है। सिर्फ उनका 18 प्लस होना ज़रूरी है, यूनिवर्सिटी में एनरोलमेंट अब बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। और ये चीज़ इसलिए करी है ताकि यार कोई और इंडिविजुअल जो कि अपने लाइफ में जैसे सेल्फ टॉट प्रोग्रामर अगर है कोई और वो कोडिंग कर रहे हैं लेकिन उनको कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी नहीं मिली है, तो यार वो GSoC के माध्यम से यार अपना जो programming स्किल्स है वो दिखा सकते हैं लोगों को। साथ ही में मान लो आप जॉब स्विच कर रहे हो तो उसके अंदर भी आपको ये चीज़ बहुत हेल्प करेगी, क्योंकि बीच में आपका टाइम अगर बच रहा है तो आप वहाँ पे GSoC में अप्लाई करके इस तीन महीने का ऑप्टिमम यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं यार दूसरे पॉइंट की। तो यहाँ पर यार मल्टीपल साइज ऑफ प्रोजेक्ट लिखा हुआ है, मतलब हमारे जो प्रोजेक्ट के साइज है उनको चेंज कर दिया गया है। तो अगर आपको पता हो तो 2020 से पहले तक GSoC के अंदर सिर्फ 22 वीक्स के प्रोजेक्ट हुआ करते थे और उसके अंदर हमको 3000 का कुछ स्टाइपेंड मिला करता था, है ना। लेकिन 2021 में यार ये चेंज करके 175 आवर्स या फिर 12 वीक्स का कर दिया था, है ना। और इसकी वजह से यार कुछ प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी थी GSoC के अंदर, क्योंकि यार कुछ लोगों का जो प्रोजेक्ट है वो 175 आवर्स में यानी 12 वीक्स में कंप्लीट नहीं हो पा रहा था, तो उनका जो प्रोजेक्ट है वो बढ़ा दिया था, फिर से 22 वीक्स का कर दिया था। तो इसी चीज़ को देखा उन्होंने और इस साल उसको प्रॉपरली यहाँ पे मेंशन करके बता दिया है कि ये अब अप्लाई होने वाला है। हमेशा आपको मल्टीपल साइज़ ऑफ प्रोजेक्ट्स मिलने वाले हैं, तो अगर आप मीडियम साइज प्रोजेक्ट यानी 175 आवर्स के प्रोजेक्ट में कंट्रीब्यूट करना चाहते हो, आपका प्रोजेक्ट छोटा है तो आप वो कर सकते हो, नहीं तो आपका लार्ज साइज प्रोजेक्ट होता है जो कि थ्री फिफ्टी आवर्स या फिर मैं कहूँ तो 22 वीक्स तक चलता है, जिसके अंदर हम कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं। बट यहाँ पर हमको चॉइस है, फ्लेक्सिबिलिटी है कि आपका कौन सा प्रोजेक्ट है, कितना कॉम्प्लेक्स है, कितना लंबा चलने वाला है, उस हिसाब से आप चूज़ कर सकते हो। तो ये बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि अब यार आपके हिसाब से आपके पास कितना टाइम है अपने प्रोजेक्ट को चूज़ करने की फ्लेक्सिबिलिटी दी जा रही है। ठीक है, अब बात करते हैं flexibility of timings for project. तो यहाँ पे यार फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ा दी है टाइमिंग में भी। तो पहले तो यार एक फिक्स्ड फ्रेम हुआ करता था, जुलाई से लेकर अगस्त तक हमारा, सॉरी जून से लेकर अगस्त तक हमारा ये प्रोग्राम चलता था, है ना। लेकिन इस बार ये चीज़ चेंज कर दी गई है। तो जैसे कि आपको अभी अभी मैंने बताया कि हमारा जो प्रोजेक्ट के साइज़ है वो चेंज हो रहे हैं, इसी वजह से यार हमारा जो टाइमिंग है वो भी चेंज हो जाएगा। तो अगर मान लो आपका कोई छोटा सा प्रोजेक्ट है जिसको आपने 175 आवर्स की टाइमलाइन के अंदर करने का सोचा है, लेकिन आप जब कर रहे हो तो आपकी रिक्वायरमेंट्स बढ़ गई, तो वहाँ पर आप क्या कर सकते हो, आपको मौका मिल रहा है यहाँ पे स्विच करने का। फ्लेक्सिबिलिटी है कि अगर आपका मीडियम साइज प्रोजेक्ट पूरा नहीं हो पा रहा है और आपकी डेडलाइन आपको एक्सटेंड करनी है और 22 वीक्स की करनी है, तो आप आसानी से यार 22 वीक्स की डेडलाइन शिफ्ट करवा सकते हो अपने मेंटोर से बात करके। ठीक है, तो ये चीज़ यार काफ़ी इंटरेस्टिंग है और इससे यार बहुत ज़्यादा लोगों का कॉन्ट्रीब्यूशन बढ़ने वाला है ओपन सोर्स में। और आई होप आप भी यार कॉन्ट्रीब्यूट करने की कोशिश करोगे ओपन सोर्स में और GSoC में पार्टिसिपेट करेंगे, है ना, क्योंकि अब ये चीज़ यार लिमिटेड नहीं है, आप कोई भी हो 18 प्लस अगर आप हो तो आसानी से पार्टिसिपेट कर सकते हो GSoC के अंदर। ठीक है, और साथ में यार मैं टाइमलाइन भी आपको दिखा देता हूँ, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो डेट्स कमिंग सून लिखा हुआ है, तो जल्दी यार डेट्स भी आ जाएगी और तब मैं टाइमलाइन पूरी आपको एक्सप्लेन करके बता दूंगा कि कब क्या चीज़ कैसे होने वाली है। तो बस यार ये था छोटा सा अपडेट GSoC के ऊपर। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो यार लाइक कीजिए और शेयर कीजिए जो लोग यार GSoC के अंदर पार्टिसिपेट करना चाहते हैं या फिर इंटरेस्ट रखते हैं। और मैं मिलता हूं आपसे अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए see ya, have a great day and I will surely catch you up guys in the next one.